AjayDevgn की इन पांच फिल्मों ने किया सबसे ज्यादा कलेक्शन। AjayDevgn की फिल्म शैतान को बॉक्स ऑफिस पर अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। फिल्म लगातार अच्छी कमाई कर रही है। आज हम आपको अजय के करियर की पांच सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों के बारे में बताते हैं। तान्हाजी। साल 2019 में आई फिल्म तान्हाजी ने करीब 280 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। फिल्म दर्शकों को खूब पसंद आई थी। दृश्यम 2। अजय देवगन की दृश्यम 2 ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इस फिल्म 240 करोड़ चौवन लाख रुपए का कलेक्शन किया था। ये दर्शकों का काफी पसंद आई थी। Golmaal again. Comedy film Golmaal again AjayDevgn की फेमस फिल्मों से एक है। इस फिल्म ने 205 करोड़ उनहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी। सिंघम रिटर्न्स। सिंघम रिटर्न्स साल 2014 में आई थी, जिसने 140 करोड़ बासठ लाख रुपए का कारोबार किया था। अब 10 साल बाद अजय देवगन की सिंघम अगेन भी आने वाली है। टोटल धमाल। साल 2019 में आई total Dhamaal full on comedy film है, जिसे आज भी लोग देखकर बोर नहीं होते। इस फिल्म ने एक सौ चौवन करोड़ तेईस लाख रुपए कमाए थे। सन ऑफ सरदार। अजय देवगन की फिल्म सन ऑफ सरदार को दर्शकों का खूब प्यार मिला। ये फिल्म साल 2012 में आई थी और इसने 105 करोड़ 3 लाख रुपए की जोरदार कमाई की थी।